हेलो दोस्तों, Railway Group D के general science के क्वेश्चन में दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों। अगर दोस्तों आप भी Railway Group D की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों तो बने रहिए हमारे वीडियो के साथ दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो को। तो आज का पहला क्वेश्चन दोस्तों, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन सा सबसे छोटा कण स्वतंत्र रूप में रह सकता है दोस्तों? तो परमाणु एक ऐसा तत्व है दोस्तों जो कि स्वतंत्र रूप से रह सकता है दोस्तों, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति के खोज सर्वप्रथम किसने की थी दोस्तों? तो डी ब्रोगली ने की थी दोस्तों इलेक्ट्रॉन के तरंग पद्धति की खोज दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक भारतीय वैज्ञानिक जिनका नाम एक विशिष्ट मूल कण के साथ जोड़ा जाता है दोस्तों, तो इनका नाम दोस्तों जगदीश चंद्र बोस है, जिनका नाम एक विशिष्ट मूल कण के साथ जोड़ा जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, न्यूट्रॉन की खोज किसने की दोस्तों? तो जेम्स चैडविक नामक वैज्ञानिक ने की थी दोस्तों न्यूट्रॉन की खोज दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की दोस्तों? तो जे जे थॉम्सन ने की थी दोस्तों इलेक्ट्रॉन की खोज दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, आवेश रहित कण दोस्तों, तो न्यूट्रॉन एक प्रकार का आवेश रहित कण है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किस वैज्ञानिक ने परमाणु सिद्धांत की खोज की दोस्तों? तो जॉन डाल्टन ने की थी दोस्तों परमाणु सिद्धांत की खोज दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, यह सर्वप्रथम किसने कहा दोस्तों? तो कणाद ने कहा था दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों विश्व का प्रत्येक पदार्थ छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, पदार्थ का चतुर्थ अवस्था क्या है दोस्तों? तो प्लाज्मा है दोस्तों पदार्थ की चतुर्थ अवस्था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों का गुण पाया जाता है कहलाते हैं दोस्तों, तो उन्हें उपधातु कहते हैं दोस्तों, जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं दोस्तों। अगर दोस्तों Railway Group D के general science के क्वेश्चन पसंद आए दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों और इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए दोस्तों।